Hello guys, so I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज के सेशन में बात करने वाले हैं APPLIED MATHEMATICS के कंप्लीट सिलेबस के बारे में, कंप्लीट पेपर पैटर्न के बारे में और लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर को दिखाने वाले हैं आप लोगों को कि आपका क्वेश्चन पेपर कैसे आता है, किस लेवल का आता है, उसका पैटर्न क्या होता है। और कंप्लीट सिलेबस के साथ कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स को भी बता दूँगा जिसको आपको प्रिपेयर करते रहना है, आपके सेमेस्टर एग्जाम में एक शानदार आपके नंबर आएँगे। क्योंकि मैंने भी last year APPLIED MATHEMATICS first का पेपर दिया है फर्स्ट सेमेस्टर में और मेरे 46 नंबर आए थे। तो आप लोगों को भी 45 नंबर लाने हैं, वो किस तरीके से लाने हैं मात्र एक महीने के अंदर। और ये चैप्टर्स स्टार्टिंग में पढ़ते रहना है। कुछ कंप्लीट टिप्स के साथ इस वीडियो को एंड करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। टेलीग्राम चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब करा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, कर लो। वहीं पर सारी नोट्स मैं अपने हैंड रिटन नोट्स आपको सेंड करूंगा। तो टेलीग्राम चैनल को अभी सब्सक्राइब करो और इस चैनल को अभी नहीं सब्सक्राइब करा है तो उसे कर लो, क्योंकि आपको सारी जानकारी इस चैनल पर विथ एक साल के पुराने एक्सपीरियंस के साथ गिवन डाटा मिलेगा आपको। सारे चैप्टर्स के सिलेबस, अप्लाइड केमिस्ट्री हो, अप्लाइड फिजिक्स हो, सारी बुक्स आपको प्रोवाइड करूंगा, सब कुछ करूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हो, हर एक चीज़ से आपको इस चैनल पर मिलेंगी, ठीक है। तो चलिए अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और मेरा नाम SACHIN KUMAR UPADHYAY है और मैं यूपी के टॉप पॉलिटेक्निक कॉलेज राजकीय पॉलिटेक्निक मुरादाबाद का सेकेंड ईयर का मैकेनिकल प्रोडक्शन का छात्र हूँ। मैं आपको APPLIED MATHEMATICS 1st के कंप्लीट सिलेबस की जानकारी देने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए अपने सिलेबस की तरफ बढ़ते हैं। लास्ट में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को भी दिखाऊंगा, तो वेट करते रहिएगा। ये आपको विषय सूची सामने दिखा है और इसमें फर्स्ट खंड है, उसमें बीजगणित फर्स्ट है। आप लोगों को बता दूं, जिन लोगों को पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, मैं उन्हें बता दूं जो आपका पॉलिटेक्निक का पढ़ाई होता है वो भी हिंदी में और इंग्लिश में होता है, और पेपर भी हिंदी और इंग्लिश में होता है, और लिखना भी जो पेपर होता है वो भी हिंदी इंग्लिश में होता है। तो हिंदी वाले स्टूडेंट्स बिल्कुल अपने दिमाग में जो झिझक है उसे दूर कर लें, ठीक है। अब मैं डिस्कस करता हूँ समांतर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी, द्विपद सिद्धांत और सारणिक में क्या कौन सा इम्पोर्टेंट है। देखिए, जैसे आपका सिलेबस स्टार्ट होगा, आपकी पढ़ाई स्टार्ट होगी, पहले समांतर श्रेणी और गुणोत्तर श्रेणी पर आप लग जाओगे, लेकिन ये गलत बात है। आप लास्ट से पढ़ाई करना शुरू करना, मेरी अगर टिप्स को फॉलो करना तो, क्योंकि इस दोनों चैप्टर से सिर्फ एक एक नंबर के वो भी फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आएँगे, जो कि आप अगर खड़े खड़े देख लेंगे तो वो भी आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर पर आपको दिमाग नहीं लगाना है, पे क्वेश्चन तो बहुत इसमें लगे होंगे, ठीक है। और दूसरी सुपर टिप्स ये की है, आपको एक्सरसाइज के क्वेश्चन में उन्हीं को सॉल्व करने हैं जो प्रीवियस ईयर पूछे गए हों, और आपको विथ एग्जाम्पल सॉल्व वही करना है जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पूछे गए हों। ये अपनी कुछ सुपर टिप थी जो आपको मैथमेटिक्स में बहुत मदद करेगी, ठीक है। ये आपका चैप्टर है द्विपद सिद्धांत और सारणी, इससे पाँच नंबर और इससे भी पाँच नंबर, दोनों से पाँच पाँच नंबर के ज़बरदस्त क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये इतनी बात क्लियर हो गई आप लोगों को। अब बात करते हैं सदिश बीजगणित सेकंड के बारे में। देखने में बहुत भारी लग रहा होगा, सदिशों का योग है, अंतर है, वियोजन है, ये सब क्या क्या लिखा है, सदिश त्रिगुणन फलन, सदिश त्रिगुणन फलन, कुछ पूछा नहीं जाता। सबका सार एक है कि आपको यहाँ से सिर्फ पाँच नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाता है। इतना आप पढ़ोगे तो आपको सिर्फ पाँच नंबर यहाँ से आउटपुट मिलेगा, वो भी ऑप्शनल होगा। किस चीज़ का ऑप्शनल होगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखकर आपको पता चलेगा। तो वीडियो के अंत तक आप बने रहें, ठीक है। अब आप बात करते हैं सममित संख्याएँ और डिमावर प्रमेय। इन दोनों का इम्पोर्टेंस इतना है कि पाँच नंबर का क्वेश्चन सिर्फ पाँच मिनट में सॉल्व होता है और सीधा दस नंबर आपको इस चैप्टर, दोनों चैप्टर से, इस चैप्टर और इस चैप्टर से पाँच और पाँच, दस नंबर के ज़बरदस्त आंसर, क्वेश्चन आंसर आपको देखने के यहाँ मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसको बिल्कुल छोड़ना नहीं है, टिक लगाते जाइएगा। मैंने आगे बाइनोमियल थ्योरम और डिटर्मिनेंट को बताया है और इसको समृद्ध संख्या और डिमावर प्रमेय को बताया है। अगर पीडीएफ चाहिए फर्स्ट सेमेस्टर की मैथ की और क्वेश्चन पेपर की तो टेलीग्राम चैनल को अभी ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। मैं स्क्रॉल करके आगे बढ़ता हूँ और ये दिखाता हूँ आपको खंड थ्री में क्या दिया है। त्रिभुज की भुजाओं और कोणों में संबंध है, प्रतिलोम त्रिवृत्तीय फलन है। देखिए यहाँ से आपको एक पाँच नंबर और एक तीन नंबर का, एक आपको पाँच नंबर का और एक तीन नंबर का दो क्वेश्चन पूछा जाता है और यहाँ से आपको आठ नंबर पक्के होते हैं, लेकिन वो भी ऑप्शनल होता है। वो किस चीज़ का ऑप्शनल होता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखोगे तो पता चल जाएगा। अगला है अवकलन गणित फर्स्ट है, फलन है, सीमा है, सततता एवं अवकलनीयता है, प्रारंभिक अवकलन है। यहाँ से कुछ ज़्यादा नहीं है, सिर्फ इस चैप्टर से यहाँ से आपको पाँच नंबर के एक पूछे जाएंगे और इस चैप्टर से पाँच नंबर के, ठीक है। यहाँ प्रारंभिक अवकलन से पाँच से दस नंबर के भी पूछे जाते हैं, ठीक है। वो ऑप्शनल होता है, कभी-कभी किसी और चीज़ का ऑप्शनल होता है, किसी उसका ऑप्शनल होगा, जैसे त्रिकोणमिति का ऑप्शनल दे दिया बाइनोमियल थ्योरम, बाइनोमियल थ्योरम का ऑप्शनल दे दिया डिफरेंशिएशन। तो इस तरीके से पेपर पैटर्न में चेंजेस आते हैं। अगला देखिए लास्ट है जो कि इम्पोर्टेंट है, वो है उत्तरोत्तर अवकलन। इससे पाँच नंबर, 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 मतलब सबसे इससे दस नंबर भी हो सकते हैं, ऊपर दोनों वालों से दस दस नंबर भी हो सकते हैं। तो ये आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं लास्ट में बताया कि पांच चैप्टर आपको कौन-कौन से पढ़ने हैं, वो आप सुन लीजिए। अट्ठारह नंबर चैप्टर दिख रहा होगा उत्तरोत्तर अवकलन, और 19 नंबर चैप्टर दिख रहा होगा अवकलन के सरल उपयोग, और 17 नंबर, ये तीनों को आपको पढ़ना है। उसके साथ साथ ही आपको डिमावर प्रमेय पढ़ लेना है। उसके साथ साथ ही आपको सारणिक या द्विपद सिद्धांत में कोई एक चूज कर लो या तो सम्मिलित संख्या चूज कर लो। तो ऐसे 5 चैप्टर हैं जो कि आपको ऑप्शनल क्वेश्चंस भी देखने को मिलते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब मैं चलता हूँ अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की तरफ। ये मेरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर था जिसको मैंने दिया था और इसी में मेरे 46 नंबर आप लोगों के सामने आए थे। अब पेपर पैटर्न को जूम करता हूँ और अच्छे से समझाता हूँ। लिखा है सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देख रहे होंगे कि हिंदी में भी दिया है और इंग्लिश वर्जन मैंने फेंक दिया, मैंने रखा नहीं था क्योंकि लगभग स्टूडेंट्स हिंदी के ही होते हैं। परीक्षार्थियों को सलाह दी जाती है कि प्रश्न पत्र के दोनों अनुवादों में सांख्यिकी आंकड़ों का विशेष रूप से मिलान कर लें। मतलब ये है कि आप कितने नंबर के क्वेश्चन पेपर हैं, कहाँ कौन सा है, वो मिलान कर लो। यदि हिंदी अनुवाद के किसी प्रश्न में किसी प्रकार की भिन्नता है तो परीक्षार्थी अंग्रेजी अनुवाद के अनुसार प्रश्न का उत्तर दे। मतलब दोनों पेपर को मिलान कर लो, अगर दोनों में कुछ दिक्कत है तो इंग्लिश वर्जन वाले के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन का आंसर सही होगा। परीक्षार्थियों द्वारा पेपर पे, पेपर और मोबाइल फ़ोन का उपयोग अनुमन्य है। मतलब आपको मोबाइल फ़ोन वगैरह ये सब बहुत कड़ाई से चेक करा जाता है। मैं सारी पर्सनल एक्सपीरियंस को शेयर करूंगा, डोंट वरी, बिल्कुल वीडियो के अंत तक बने रहिए। आपको एक एडमिट कार्ड मिलेगा जो कि एक दिन पहले मिलता है। मैं देखो पेपर आपका आया नहीं है, लेकिन मैं आपको जानकारी अभी से ही एकदम औचित करा दे रहा हूँ, आपको एकदम परफेक्ट उसमें बना दूंगा जिससे आपको नया लगेगा ही नहीं कि मैं पॉलिटेक्निक करने जा रहा हूँ। ठीक है, ये देखिए निम्न में से किन्हीं 10 भागों का उत्तर दीजिए। क्वेश्चन पेपर को आप देख सकते हैं तो श्रेणी का सिर्फ 1 नंबर का है, सारणिक का 1 नंबर है, ये है आपका बाइनोमियल थ्योरम। और यहाँ पर देखेंगे तो ये है क्या, ये सम्मिलित संख्याएं हैं। यहाँ पर भी ये देखो क्या 1 नंबर का है, वो सदिश वाला है। फिर यहाँ पर ये है बाइनोमियल सम्मिलित संख्याएं और ये भी सम्मिलित संख्याएं, तो 3 नंबर हो गए आपके। और ये लिमिट का क्वेश्चन है, स्पर्श रेखा का क्वेश्चन है और अवकलन है, फिर न्यूनतम मान। मतलब आप समझेंगे तो इसमें फर्स्ट में से 12 क्वेश्चन दिया होगा जिसमें से 10 अटेम्प्ट करने होते हैं, मतलब कोई 2 छोड़ना होता है, तो कोई 2 ना आते होंगे तो आप कर लेंगे। ठीक, अब अगले पर आपके आते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, किन्हीं 5 भागों को हल कीजिए। ठीक है, तो किन्हीं 5 भागों को हल करने में क्या है, देखो यहाँ पर दिया है टोटल कितना, 7 क्वेश्चन और 5 है। ये देखो कि त्रिकोणमिति का क्वेश्चन है, बाकी और क्वेश्चंस देखिए, ये पर वेक्टर का 2 नंबर का है, ये 2 नंबर का है, ये भी ऑप्शनल है। यहाँ पर देखेंगे तो ये त्रिकोणमिति का है, तो त्रिकोणमिति के 6 और वेक्टर के 6 आ गए। ये फिर से यहाँ पर देखोगे क्या आएगा, फिर से सम्मिलित संख्याएं हैं और फिर से डिफरेंशिएशन, तो डिफरेंशिएशन का मात्रा बहुत ज़्यादा होता है। अब डिफरेंशिएशन को देखोगे आप, ये सीधा डिफरेंशिएशन दिया है आपको, फिर डिमावर प्रमेय दिया है और 0.123 का मान है, ये है बाइनोमियल थ्योरम। ठीक है, फिर से देखोगे डिफरेंशिएशन आ गया, फिर से बाइनोमियल थ्योरम आ गया, और ये समांतर श्रेणी का 5 नंबर का क्वेश्चन दिया था जो कि पहली बार अपने bteup बोर्ड में दिया गया था। ठीक है, bteup बोर्ड में जो दिया था ये पहली बार दिया गया था।
फिर से सारणिक का एक क्वेश्चन है, फिर से सदिश का एक क्वेश्चन है और गुणात्मक प्रतिलोम का क्वेश्चन है। तो ये बहुत ही डिफरेंट पेपर था और बहुत इजी पेपर था हम लोगों का, जो आप लोगों के सामने मैंने प्रस्तुत कर दिया है। और फिजिक्स के, केमिस्ट्री के और भी अब भी सारी वीडियोस आप लोगों को प्रॉपरली मैं दे दूंगा अभी कुछ दिनों में, शाम तक एक वीडियो आ जाएगी फिजिक्स की या केमिस्ट्री की आ जाएगी। तो इस तरीके से मैं आपको सारे चैप्टर से अवगत करा दूंगा, ठीक है। तो टेंशन वाली बात नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बिल्कुल परफेक्टली आपकी सारी प्रिपरेशन मैं कराऊंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम लिंक दिया है, अगर नहीं करा है तो कर लो, क्योंकि इस क्वेश्चन पेपर को अगर आपको पाना है तो वहाँ पर आपको जाना होगा, ठीक है सारे के सारे स्टूडेंट्स। तो ये थी आपकी कंप्लीट वीडियो। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.